असलाम वालेकूम वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब ख्यारियस से होंगे वीडियो शेर्व करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि जूरों अभी तक मैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि अपनी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो करें तक वाच करें वीडियो अच्छी लगें लाइक करें शेयर करें कमेंट करें उसके बाद इसरह से हाज हम मैं आपके साथ सिंपल शेर्ट की कटिंग शेयर करूंगे आपके साथ इसके दिए मैंने शेर्ट के फैबर्य को इसरह से भीचा लिए मैंने सिद वाली वो जो है सामनी है इस तरह से जो है हमने पहले साइज कर लेना है शर्ट का कि क्या साइज हमने रखना है चरस्ट से हमने जो है तियार जो है में 20 इंचीज रखना है कमर से तियार जो है तक्रीबन 17 से 18 इंचीज रखना है तियरा हमने तियार 14 इंचीज रखना है कंदा जो है हमने तक्रीबन 8 इंच रखना है तियार उसके बाद कंदे और चाग का जो दिर्मियानी फासला होता है वो हमने तक्रीबन 13 इंच रखना है कित से हमने तक्रीबन 22 इंच रखना है बाद दू हमने 20 इंच रखना है उसके बाद इस तर से शर्ट के जो है कपड़े का हमने सिदह करके रख लेना है चाहर तैम हमारे पास कपड़ा आगया है और शर्ट की लंबाई जो है अब हमने लंबाई तक्रीबन 40 इंच रखना है त्यार जो है हमारी लेंद शेट की वो 14 इंचिज है शेट की कपड़े को जो है बिल्कुल जीदा करके रख देना है एक्स्ट्रा कपड़ा नीचे की तरफ जो आ रहे है वो हमने कट कर देना है एक्स्ट्रा कपड़ा हमें कट कर दिया है इस तरह से हमने जो है सबसे पहले मैं लेंख नहीं है कि मनेशेट की लांद कि रहdist नीचे से इक से घ्रिट इंच फोलडिंग के लिए रख दिया, उपर से भी बहुई वन इंच हमने इसलाई में आने के लिए रख दिया है, तो मार्क कर दिया है, हमने मार्क करने के बाद जो है, हमने तीरे का साइज लेना है, तीरा जो हमारा तियार था वो 14 इंचिस था ये देखें ये open side जो है उस side से हमने कंदे की जो है marking करनी है डबल में 13 साथ इंच में इस्ता से mark करना है और ये पोना इंच जो स्लाई का मार जगा है अब जो है we are 18 अमने लंभाई में जो है कंदे लिया और शोड़ाइं में इसको 7 इंच लिया है और उपर से double में हम ने 7 इंच लिया किया उसके बाद चर्ट से हमारी जो त्यार थी वह है 20 यहां से अभी हमने स्लाई का जो मार्जन नहीं छोड़ा उसके बाद कंदे पे रखके कमर का जो हमारा फिटिंग का माक आएगा वह 6 इंच पे आएगा छे से साड़े 6 इंच पे तो जहां पे हमने 6 इंच पे माक किया है के तो जो हमने 13 इंच पे इस तरह से कमर करेंक करने करद को कि इस दो दर्मियानी फासला था हमें 13 इंच खानेज शसाइवां हमें 11 इंच चाहिए 22 इंच है आंक करैंगे 6 बारा-थ-बारांग माक कर लें दोंडिख साइब रहन 2 इंच पे याश से तक्रीब बंजु है double में 11 वैसे यो है वाइ इंच रह जाएगा 12-2 इंच पर इस त्राए मैं ने माउक किया है कि कि वन इंच मैं अक्स्टरा रखा है दोनों सार से वश्वन वनि स्लाइमे करने के लिए इस तरह से जो है माउक कर लेना है ये देए कि इस तरह से जो है एक स्लाई हमारी जो है कि आने के लिए ए जो है तकरीब भिवानें परिखा उसके बाद इस तरह से अब हमने यहांब कर लेना है और इसको जुह हमने चाक वाले बाहिर की तरफ जो माक लिया था इसके साथ इसको टेच कर देना कियो यह जो ए यहाँ जेहां पर माक कर देखिए यहांसे भी हम ने तक्रीबबन पहुना इंचे स्लाई में आने के यह एक्स्क्रा रख़ा है तो अंदर की तरफ माक आरहे है च कपरा चुड़ा है उसके बाद इस तरह से नीचे से भी वान से पॉने इंच का हमने एक्स्ट्रा रखा है पाइपिंग लगाने के लिए यह जो स्लाइ में आएगा इसका मार्जन जाए जाए में माकी अद आधा में कट कर लेना है अब हमने फ्रेंट की जो है आरम होल की गहराई कटना कि करनी है तो उसके लिए इस तरह से हमने एस वही जिए बैक का वैसे ही बही जाएजी कांडे कर लेवां कट रागायग की हमने मजीद करना है ऊपर से एस तरह से हाफ इंच का मार्ग कर उक्ति कर हैं हैना से चोड़नों और सब्सक्राइब यहां से ओच से छोड़ने हैं और यहां से चोड़ने Not तो पॉनेंच की गहराई की थी हंदर की तरफ वहां पी हमने कुट कर ले लें हुआ हमारी जो है चेस्ट की फिटिंग आएगी यह छे से साड़े 6 इंच वाला जो सेंटर में माक है यह फिटिंग का माक है इस तरह सुझे शर्ट के हमारी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है स्लीव की कटिंग करेंगे कि करने के लिए इस तरह है इसको हमने चार तैमें फोल्ड कर लिया है दोनों स्लीव को ओपन साइड जो है स्लीव की वो मुझसे दूरी पर है तो इस तरह से जो बंद साइड है वहां पर मैं इंची स्टेप रहके इसको माप कर रही हूं लंबाई को त्यार चाहिए थी हमी तो हमने तकरीब निट है ट्वन्टी टू इंची रखे है वान उन इंची जो है इस तरह हल्की से निकंदी की जो है कर देनी है गुलाई जहां जहां पर मार्ग के बैल बटम में यह स्लीव हैं आप चाहें तो यह बिलकु पर चाहें जो है बिलकु बस आगे से ही हलकी सी कटिंग होगी जो है आर्मगोल की कटिंग जो है कंदे की ऐसे कटिंग होगी इस तरह से जो है मैंने बहुत असानी के साथ आपके साथ शार्ट की कटिंग कटिंग शीर की है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें मेरी चानल को सब्सक्राइब करें बेल बरन को जुरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे अपना बहुत सारा खियाद रखें दौाओं में याद रखें, मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हफिज